हमारे साथ दो मेहमान हैं, प्रोफेसर अमित कुमार उपाध्याय हैं जो राजनीति शास्त्री हैं और अजय पांडे जी हैं जो समाज सेवी हैं। अमित जी, अगर देखा जाए बुंदेलखंड में ये बात होती थी कि बुंदेलखंड बहुत विपरीत स्थितियों में है, सभी जो चरणबद्ध देखा जाए तो नीचे आता था, तो क्या परिस्थितियां हैं, क्या बदली हैं बुंदेलखंड पूर्वांचल की स्थितियां?
देखिए, निश्चित तौर पर पूर्वांचल की जो स्थिति है वो काफ़ी बदली है, इसको हम नकार नहीं सकते, क्योंकि वास्तविक तौर पर यहाँ पे जो सबसे बड़ा जो मुद्दा है लॉ एंड ऑर्डर का, वो काफ़ी सुधरता हुआ दिखाई। अभी आप पाँच साल पहले जाते या आठ साल पहले जाते तो पूर्वांचल में आना लोग पसंद नहीं करते थे, इंडस्ट्रियलिस्ट यहाँ पे अपनी इंडस्ट्रीज़ लगाना पसंद नहीं करते थे, क्योंकि बहुत सारे जो गैंगस्टर्स और तमाम इस तरह के गुंडेइज्म थे वो यहाँ पे दिखाई पड़ रहे थे। लेकिन एक योगी सरकार के आने के बाद जो एक लगाम लगा गुंडागर्दी पे, वो बहुत हद तक पूर्वांचल की तस्वीर बदलता हुआ दिखाई पड़ रहा है। और अब लोग आना चाहते हैं, यहाँ इन्वेस्ट करना चाहते हैं, वो काम करना चाहते हैं। और ये जो फिजा जो बनाई गई थी कि ये तो बहुत ही बेकार इलाका है और यहाँ पर बिल्कुल नकारात्मक प्रभाव देखने को मिलता है, गुंडे हैं, बदमाश हैं, तो ये बहुत तस्वीर बदल चुकी है। साथ ही साथ विकास का जो मुद्दा है, आप Gorakhpur में आए होंगे तो Gorakhpur से ही ये दिखाई पड़ता है कि पूर्वांचल की तस्वीर किस प्रकार से बदली है, क्योंकि पूर्वांचल की तस्वीर आज Gorakhpur से दिखाई पड़ता है, पहले वो लखनऊ या कहाँ कहाँ से दिखाई पड़ता था। आज Gorakhpur, देवरिया या बहुत सारे ऐसे जो डिस्ट्रिक्ट, सिद्धार्थनगर या जो महाराजगंज है, ये पिछड़े इलाके माने जाते थे। आज यहाँ पे बहुत सारे जो इन्वेस्टमेंट हुए, जो इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट्स हुए, रोड्स का, हॉस्पिटल्स का, कई हॉस्पिटल्स को आ, आ, एक तरह से आप देखें तो मेडिकल कॉलेज का दर्जा जैसे देवरिया में दिया गया, सिद्धार्थनगर में माननीय प्रधानमंत्री जी ने वहाँ पर मेडिकल कॉलेज खोला और उद्घाटन किया, खाद कारखाना, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो अब आपको एक नया स्वरूप Gorakhpur और पूर्वांचल का दिखाई पड़ा और यह विकास को स्वतः प्रदर्शित करता है।
अजय जी, अगर योजनाओं के लिहाज से देखें तो किस दिशा, किस स्थिति में पाते हैं भारतीय जनता पार्टी को, क्या मजबूत होती है जिस तरह काम किया है उन्होंने?
तो निश्चित तौर पे भारतीय जनता पार्टी की जो योजनाएं हैं सब जनहित की योजनाएं हैं और उससे आम जनता, निचले तबके के लोगों को लाभ मिला है। चाहे उज्ज्वला प्रधानमंत्री जी की जो योजना रही उज्ज्वला गैस वाली, या आज के दिन आवास जो Uttar Pradesh सरकार ने दिया है, बहुत ज़्यादा हर मोहल्ले में चले सौ दो सौ आवास भारतीय जनता पार्टी योगी जी की सरकार ने दिया है। और राशन जो मतलब कोरोना काल में कोरोना काल में जो है इतनी भयानक स्थिति आई थी, विश्व नहीं संभल पाया, लेकिन हमारा देश भारत और खास करके Uttar Pradesh में योगी जी ने पूरा संभाला, पूरा योगी जी ने पूरा संभाला और कोई व्यक्ति भूखे नहीं मरा। Uttar Pradesh की सरकार बहुत ही अच्छी सरकार है, क्योंकि हम लोग समाज सेवी हैं, हम लोग छात्र नेता भी रहे हैं, आंदोलन करना जानते हैं, लेकिन पाँच सालों में जो योगी जी की सरकार ने कार्य किया है वह मतलब एकदम मतलब स्वागत योग्य कार्य है।
प्रोफेसर साहब, अगर एक बात की जाए, कहा जाता है कि भारतीय जनता पार्टी के एक वर्ग वोट नहीं देता है, लेकिन जिनको योजनाओं का लाभ मिला है, जो छोटे लोग हैं, जो कमजोर लोग हैं, जो योजनाओं का लाभ पाए हैं, क्या वो भारतीय जनता पार्टी को वोट दे सकते हैं?
नहीं नहीं, ये अभी गांव में हम लोग सर्वे भी कर रहे हैं इलेक्शन को लेके और गांव में भी जाना होता है। जो ये राशन वितरण का काम हुआ है ये काफ़ी प्रभावी है और वहाँ पे जो लोग हैं, जो जो मजदूर वर्ग के या जो पिछड़े वर्ग तबके के लोग हैं, वो इस मुद्दे पे एक तरह से डेविएशन उनका नहीं हो रहा है, क्योंकि हम लोगों ने कई बार जानने की कोशिश की, वो कहते तो हैं कि ठीक है ये नहीं मिला वो नहीं मिला, लेकिन लास्टली ये कहते हैं कि नहीं, हमें जो हमारे बेसिक नीड्स हैं, जो इंफ्रास्ट्रक्चर लेवल पर या जो जो रोटी कपड़ा और मकान के लेवल पर है, वो इस सरकार ने दिया है। यद्यपि जो कुछ कर्मचारियों की बात करें तो थोड़ा उनके अंदर एक रोष दिखाई पड़ता है, क्योंकि पुरानी पेंशन और तमाम चीज़ें हैं जो अभी उनको नहीं मिल पा रही हैं, वो ये जानते हैं कि हमें मिलना चाहिए। तो ये डिमांड सरकार से करने का हमारा अधिकार है, ये हमारा फंडामेंटल राइट है। बट ये जो आप बात कर रहे हैं ना कि इसका एक प्रभाव दिखाई पड़ रहा है जो राशन वितरण का डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है।
अजय, ये कहा जाता था कि अगर पूर्वांचल का जब जिक्र आए तो कई माफियाओं के चेहरे आते थे, लगता था ठेकेदारी, कोटेदारी, पट्टेदारी, इसी के बीच पूर्वांचल पूरा फंसा हुआ है और जो सामान्य नागरिक है उसको कुछ नहीं मिल रहा। क्या उससे उभरा है पूर्वांचल?
पूर्वांचल निश्चित तौर पे अपराध देखा जाए, पूर्वा-, पूर्वांचल क्या Uttar Pradesh में जो है अपराध का ग्राफ एकदम जीरो हो गया है। अपराधी एकदम वेंटिलेटर पे आ चुके हैं और अपराध एकदम कम किया। महाराज जी शुरू से जब Gorakhpur आए थे तो हम लोग भी छात्र नेता थे और लगभग उनके समय से ही हम लोग समाज सेवा और छात्र राजनीति कर रहे हैं। और महाराज जी ने बहुत अपराधियों पे कंट्रोल किया और अपराध एकदम खत्म है Uttar Pradesh से। कहीं भी आप अपना, अपनी बात रख सकते हैं निसंकोच समाज में, गली चौराहे पे, मगर अपराध एकदम जीरो है Uttar Pradesh में।
एक बात और आती है कि जब पूर्वांचल का हम जिक्र करते हैं तो नौ जिले जो पूरे देश में सबसे पिछड़े हैं वो पूर्वांचल में आते हैं। प्रति व्यक्ति आय देखी जाए तो पूर्वांचल में सबसे कम है, कई छोटे जनपदों से भी कम है। क्या इसमें कोई प्रगति आपको दिखती है या निकट भविष्य में दिखती है या हुई है?
नहीं, कुछ लेवल पर तो मैं कहूँगा कि हुई है, बट अभी इसके इसको करने की और आवश्यकता कि पिछड़ेपन का एक दाग पूर्वांचल और उसके इर्द गिर्द के जिलों में लगा है कि यहाँ के यहाँ के लोग एम्प्लॉयमेंट वाइज देखा जाए या यहाँ पर जो एजुकेशन वाइज देखा जाए या यहाँ पे जो पर कैपिटा इनकम की बात की जाए, ये बहुत अभी प्रगति तो नहीं कर पाई, लेकिन पिछले पाँच सालों की जो बात करें तो काफ़ी इसमें एक डेवलपमेंट दिखाई पड़ रहा है। और मुझे लगता है कि अगर लॉ एंड ऑर्डर ठीक है तो आपको बहुत सारे रोजगार के अवसर उपलब्ध होने लगते हैं। बिजनेसमैन आना चाहता है, लोग आना चाहते हैं, इंडस्ट्रीज बैठाना चाहते हैं, और जैसे जैसे ये सारी चीज़ें होंगी रोजगार का स्तर स्वतः घटेगा। लेकिन मैं ये भी कहूँगा एक एकेडमिशियन के रूप में कि अभी बहुत कुछ इसको देना बाकी है। अभी पूर्वांचल उसके जिलों में बहुत कुछ करना बाकी है, जिससे कि लोगों का हर तरफ से वर्सेटाइल डेवलपमेंट होगा।
बिल्कुल अजय, अजय ये कहा जाए कि पूर्वांचल अगर देखा जाए तो पूर्वांचल पूरे देश को चलाता है, पूर्वांचल का आदमी हर जगह मिल जाएगा, मुंबई जाइए, कलकत्ता जाइए, दिल्ली जाइए। क्या लगता है कि पूर्वांचल के लोग लौटे तो पूर्वांचल को चला सकते हैं, इस स्थिति का पूर्वांचल बन रहा है?
पूर्वांचल एकदम निश्चित तौर पे इस स्थिति में आ गया है कि पूर्वांचल के लोग पूरे देश का नेतृत्व शुरू से करते आए हैं और आज भी करने के स्थिति में हैं। उसका जीता जागता उदाहरण हमारे मुख्यमंत्री जी हैं। पूर्वांचल बहुत आगे विकास के दृष्टिकोण से बहुत आगे पाँच सालों में गया है।